स्वागत है आप सभी का हमारे लर्निंग नर्सिंग यूटूब चैनल पे कल हमने ट्रकियो इसोफेगल फिस्चुला के इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, कॉजस, टाइप और क्लिनिकल मानिफेस्टेशन देखी थे आज हम देखने वाले हैं milie को टीएफ हुआ है टो हम वो कैसे डीजोस करेंगे हमों को पता कैसे चलेगा कि इस बच्चे को टीएफ हुआ है तो firstly क्या करते है कि जब मदर प्रेगनेंट रहते है तो ANC पिरेट में हम उसे सस्पेक्ट कर सकते है कब जब मदर USG करते है सोनोग्राफी करते है प्रेगनेंट उमन्स की तब और कब कौन से केस में अगर मदर को पॉलि हाइड्रामिनस है और मदर की USG कर रही है तो उसमें हमें दीखेगा कि बेबी को ट्रकियो इसोफैगल फिश्चुला प्रेजेंट है देन नेक्स्ट है दे डिस ओडर इस डिटेक्टेड आप्टर सून आप्टर बर्थ विन इंफंट शोज वीगरस कफिंग और चोकिंग इन रिस्पॉंस तो फीडिंग उसके बाद बेबी डिलेवर्ट होने के बाद जैसे ही हम उसको फीड करते है तो उसमें चोकिंग यह भी जो साइन्स है वो हेल्प करते हैं डाइग्नोस करने के लिए कि बेबी को टीएफ तो नहीं है उसके बाद एक्सरेज अगर करते हैं चेस्ट एक्सरेज तो उसमें एयर फिल्ट पाउच अगर होता है तो उससे हमें दिख जाता है कि बेबी को टीएफ है देन अल्टरासाउंड इनेबल आइडेन्टिफिकेशन अब टाइप अब ट्रकीयो इसोफाजियल फिस्चुला जब हम यूएसजी करते हैं तो हम टाइप डीटेक नहीं कर पाते हैं प्रॉपरली की कौन से टाइप का टीएफ है लेकिन सिर्फ हम ग्रेफे टेडिफिकेशन ऑफ ट्रकीयो इसोफाजियल फिस्चुला जबर टेनेग्समत management में the management of the tracheoesophageal fistula is mainly surgical intervention depends on the distance between the proximal and the distal pouch of the esophagus, type of defect condition of the neonate and his weight तो tracheoesophageal fistula जो है इसमें mainly surgical intervention होता है ठीक है तो अब surgical intervention कौन से कौन से चीज़ों पर depend रहता है first distance, proximal और distal जो pouch है, esophagus का उसके बीच का distance कितना है means अपर और lower segment में distance कितना है इस पर depend होगी कि surgery कौन सी करने वाले है उसके बाद type of defect जो हमने कल 5 types देखे थे उसमें से कौन से type का defect है, इसके हिसाब से surgery करेंगे then condition of neonate neonate की जो condition है means वो serious है, उसको breathing difficulty है, उसके हिसाब से और उसका weight भी important है, अगर baby का weight बहुत कम होगा तो हम नहीं कर पाएंगे surgery क्योंकि baby वो tolerate नहीं कर पाएगा सर्जिकल मानेजमेंट में इंटर्वेंशन है TEF के लिए, उसके बाद वो चार चीजों पर डिपेंड होती है surgery अपर और लोर सेगमेंट के बीच का distance, उसके बाद type of defect, उसके बाद condition of neonate and weight of the neonate, ठीक है तो first है इसमें staging surgery करते हैं staging surgery means क्या है कि इसमें stages में surgery करेंगे, एकदम से एक ही stroke में पूरी surgery complete नहीं करते तो staging surgery when the distance between two esophagus segment is large and the condition of the infant is poor a two stage procedure में भी required जब distance होता है proximal or distal end का यह बहुत ज़ादा होता है और infant की condition है वो poor होती है तो इस case में हम क्या करेंगे जो surgical procedure है वो two stage में करेंगे first stage में क्या करेंगे हम initially in first stage the tracheoesophagal fistula is ligated and gastroptomy is done to reduce the risk of reflux and to provide the feeding also a provisional cervical esophagotomy is done to drain out the saliva from the proximal blind oesophagal phagial pouch तो इसमें क्या करेंगे tracheoesophagal fistula है उसे ligate करेंगे उसके बाद gastroptomy करेंगे gastroptomy क्या help करेंगी जो replux हो रहा है वो नहीं होने देगी और हम feeding भी कर सकते हैं gastroptomy means directly tube place करेंगे stomach में उससे हम जो कुछ matter है वो remove भी कर सकते हैं secretions और feeding भी दे सकते हैं उसके बाद oesophagal phagial tummy कर सकते हैं उससे हम जो saliva है proximal blind lens से वो remove कर सकते हैं then next ये थी stage 1 और second stage में हम क्या करेंगे in the second stage both proximal and distal oesophagal segment are anastomosed means इसमें क्या करेंगे कि जो proximal और distal aim है उनमें surgical connection करेंगे anastomosed means क्या होता है कि connection between the two structures और वो भी कैसे जो tubular structure होते है means tube-like structure होते है उसमें connection करेंगे then if the gap is too large अगर gap बहुत जादा है means distal और proximal end का जो gap है वो बहुत जादा है तो हम क्या करेंगे a segment of colon is used for reconstruction of the oesophagus this is done about 18 to 24 months of age अगर distal और proximal end का जो gap है वो बहुत जादा है तो colon का means हमारे intestine का थोड़ा सा पार्ट लेके हम उसे वहाँ place करेंगे oesophagus में जो gap है वो feel करेंगे by using the part of colon और ये जो reconstructive surgery है ये हम कप करेंगे जब बेबी 18 to 28 months का है और after this repair oesophagotomy and gastrectomy are closed ये अगर repair हो गया उसके बाद oesophagotomy और ये थी second stage then next है हमारे nursing management तो nursing management में भी हमने two is में divide किया है pre-operative nursing care और post-operative nursing care तो pre-operative nursing care में क्या करेंगे nursing diagnosis क्या है firstly risk of aspiration related to structural abnormality इसमें chances रहते हैं pre-operatively कि बेबी जो है वो aspirate करेगा क्योंकि उनका structure अच्छे से नहीं रहता तो इसमें हमें नाजोगेस्ट्रिक ट्यूब पूट करना है aspiration प्रिवेंट करने के लिए और aspiration जो है secretions जो है उनका collection भी प्रिवेंट करने के लिए then maintain the patency and indwelling नाजोगेस्ट्रिक ट्यूब by frequently irrigating it with normal saline हमें frequently जो नाजोगेस्ट्रिक ट्यूब है उसे irrigate करना है उसके बाद place the infant in a semi upright position to prevent reflux of gastric content बेबी को semi upright position में रखना है जिससे gastric reflux है जो उपर नहीं आएगा और prevent होगा then constantly observe the child for the symptom of respiratory distress pallor or sinus continue child को observe करना है कि उनका respiratory function कैसा है distress तो नहीं हुआ है उसके बाद sinus तो नहीं हुआ है इसके लिए हमें continue baby को observe करना है then उनका जो position है वो change करते रहना है frequently जिससे हम निमोनिया प्रिवेंट कर सकते हैं उसके बाद administered the prescribed antibiotic to prevent and treat the pneumonia अगर निमोनिया हो गया है तो prescribed antibiotic administered करनी है बेबी को तो ये था पहला nursing diagnosis risk of aspiration related to structural abnormality then second क्या है pre-operatively risk of deficient fluid volume related to inability to take oral feeds इसमें deficient fluid volume होगा क्योंकि बेबी जो है वो ओरल ही कुछ लेही नहीं सकता कुछ feeding ही नहीं ले सकता तो इसमें हां nursing intervention क्या करेंगे intravenous fluid administer करेंगे IV fluids उसके बाद intake output charge maintain करेंगे बेबी का उसके बाद बेबी का hydration status है उसे monitor करेंगे कि dehydrate तो नहीं हो रहा है बेबी ये तीन intervention main है अगर fluid deficient हो रहा है तो then next है pre-operatively nursing care में impaired breathing related to frequent laryngospasm and excessive secretion in the trachea breathing difficulty होगी बेबी को administer करना है उसके बाद infant को semi upright position में रखना है ये थे pre-operative nursing care अब post-operative nursing care में क्या करना है ineffective airway clearance related to disease procedure breathing difficulty, airway clearance का problem रहने ही वाल है तो इसके लिए intervention क्या करेंगे oxygen administer करेंगे अगर needed है तो ventilatory support भी देना पड़ेगा बेबी को उसके बाद बेबी की जो position है वो semi upright रहेगी और जो secretions है वो remove करने है हमें उसके बाद second है impaired nutritional related to surgery बेबी का nutrition भी impaired होगा क्योंकि surgery हुई है तो उनको कुछ खाने को भी नहीं दे सकते हैं फीड भी नहीं कर सकते तो हम बेबी को feed the nursing intervention में क्या करेंगे feed the infant orally by gastroptomy gastroptomy से orally हम feed करेंगे उसके बाद gastroptomy feeding is started as soon as ordered gastroptomy after surgery direct हम नहीं start कर सकते जब prescribe करते हैं doctor order देते हैं तब start करने है after the surgery उसके बाद prevent air from entering the stomach during gastroptomy feeding जब हम gastroptomy feeding कर रहे हैं तो हमें air जो है उसे एंटर नहीं करने दिना है stomach में उसके बाद after the 10 to 14 days of surgery before starting the oral feed an x-ray is taken to find out whether anastromosis has healed 10-14 दिनों में दिनों के बाद surgery के हमें पहले x-ray करने हैं उसके बाद oral feeding start करनी है x-ray क्यों करने हैं x-ray में हमें देखना है हमने जो anastromosis किया था जो हील हुआ है कि नहीं anastromosis means क्या बता है था कि जो upper और lower segment है उसका connection the connection between two structures तो यह heal हुआ है कि नहीं completely यह देखना है उसके बाद oral field start करनी है उसके बाद third nursing intervention क्या है after operation alter the comfort reduce to chest tube drainage and surgery chest tube drainage भी है बेबी को surgery भी हुई है तो उसको comfortable नहीं रगीगा तो इसके लिए हमें क्या करना है बेबी को comfortable position देनी है semi-fowler position like sitting उसके बाद उन्हें analgesic provide करना है क्योंकि उनको pain भी हो रहा होगा then provide the calm and quiet environment so that the baby may rest anxiety related to disease तो इसमें क्या करना है बेबी को analgesic provide करनी है semi-fowler position देना है और calm and quiet environment उनको provide करना है उससे बेबी आराम से rest ले सकता है then fourth nursing intervention क्या है anxiety related to disease procedure of the baby after the discharge discharge की समय भी बेबी को anxiety रहेगी disease condition के related क्योंकि उनकी surgery हुई है उसके बाद drainage लगा हुआ है तो बेबी को डेर लगेगा तो इसके लिए हमें parents को पूरा explain करना है routine care कैसे करनी है उसके बाद discharge उसका कब निकालना है और उनको feed कैसे करना है इसके बादे में पूरा explanation हमको parents को देना पड़े यह था पोस्ट ऑप्रेटिव nursing care thank you so much यहां हमारा tracheo isophagal fistula की जो disease condition है यह खतम होती है झाल